2024 लोगसभा election की date आ चुकी है अब Congress के बिजेपी पे भरपूर आरोप लगाए है कि उन्होंने उनके account चुनाओ के वक्त freeze कर दिये हैं अब उनके पास पैसे नहीं है चुनाओ लड़ने के लिए और ये allegation एक महीने पहले Congress Party के सारे bank account freeze कर दिये गए आप सोची है आप किसी परिवार के bank account freeze करिये किसी बिजनस के bank account freeze करिये किसी भी संस्का के bank account freeze करिये होता क्या है एक तम खत्म हो जाता है अगर आपने किसी परिवार का bank account freeze कर दिये बूके मर जाते हैं वह Congress Party के साथ किया जा रहा है एक महीने पहले यह हुआ और किसी संस्ताने हिंदुस्तान की संस्ताने किसी कॉर्ट ने किसी election commission ने चूं तक ने खा सब डामा देख रहे हैं 20% हिंदुस्तान के लोग Congress Party को वोट देते हैं हम 20% लोगों को represent करते हैं और आज हम railway ticket ने खरीच सकते हैं आज हम अपने नेता को एक शहर से दूसरे शहर नहीं बेच सकते हैं हम advertisement नहीं लगा सकते हैं और क्यूं चौदा लाख रुपए साथ साल पहले चौदा लाख रुपए का issue है और 200 क्रोड रुपए का fine और सारे के सारे bank account freeze कर दिये जब income tax लिए दिखाना मुझे तरा 200 क्रोड जब income tax साफ income tax की जो act हिसाफ कहता है कि जादा से जादा 10,000 रुपए का fine मिलेगा तो यह हिंदुस्तान का लोग तंतर यह criminal action है Congress party के खिलाफ और हिंदुस्तान के लोग तंतर के खिलाफ और यह criminal action हिंदुस्तान के प्रदान मंत्री कर रहे हैं मेरी विंती है कि जो हिंदुस्तान के institutions है जो वो अपने आपको हिंदुस्तान के institutions मानते हैं देमोक्राइब को प्रोटेक करते हैं लोग तंतर को प्रोटेक करते हैं हिंदुस्तान के courts हो हिंदुस्तान का election commission हो वो इसके बारे में कुछ करें और ये कहना कि हिंदुस्तान दुनिया की सबसे बड़ी डिमोक्रिजी जूट है यहां कोई डिमोक्रिजी नहीं है प्रिकस्ट ऑपोजिशन पार्टी का आपने बैंक अकांट बंद कर दिया और एक महीने कोई कुछ नहीं बोल रहा है किसरी जी के टाइम से नोटिस आया है तो अजीब से सिचुएशन है सब लोग देखने हैं और हर संस्ता मतलब का रोल है इसमें कोट्स का रोल है एलेक्शन कमिशन का रोल है धन्यवाद शुक्रिया